हेलो दोस्तों, बहुपद यानी पॉलिनॉमियल्स के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम शेषफल प्रमेय यानी Remainder Theorem से संबंधित कुछ विषयों पर प्रकाश डालेंगे। हम भाग विधि द्वारा बहुपद का विभाजन अपने पिछले वीडियो में देख चुके हैं, तो चलिए उसी से संबंधित एक प्रश्न हल करते हैं। बहुपद x घाते 3 ऋण 2 को एक रैखिक बहुपद x ऋण 1 से भाग दें। बताइए हम सबसे पहले क्या करते हैं? बहुपद को अवरोही क्रम में लिखते हैं। क्या यहाँ बहुपद अवरोही क्रम में है? जी हाँ, लेकिन अगर हम ध्यान दें तो वहां x का वर्ग और x वाला पद नहीं है। ऐसी स्थिति में हम उन पदों को शून्य के साथ इस प्रकार लिख सकते हैं और अब इसे हल करना आसान होगा। इस प्रश्न को कुछ हद तक हल किया गया है, बाकी के रिक्त स्थानों की पूर्ति आप कीजिए। इस प्रश्न को हल करने के लिए आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आप इस प्रश्न को आसानी से हल कर पाए होंगे। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए अध्याय के साथ।